लगभग 18 महीने के अंतराल के बाद मनपा की आम सभा का आयोजन पार्षदों और अधिकारियों की मौजूदगी में आगामी 31 दिसंबर को प्रत्यक्ष में होने वाला है। इसके लिए एजेंडा भी निकाला जा चुका है। पर मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी की तरफ से ओमिक्रॉन वेरिएंट के संकट को देखते हुए नई पाबंदियां लागू कर दी गई है। इसके अंतर्गत सदन में अधिकतम 100 लोगों की उपस्थिति को अनिवार्य किया गया है। ऐसे में प्रत्यक्ष तौर पर आम सभा के आयोजन पर फिर से संकट मंडराने लगा है।
मार्च 2020 में कोविड का पहला मरीज nagpur में मिलते ही आम सभा के आयोजन पर रोक लग गई। तत्कालीन आयुक्त तुकाराम मुंढे की कार्यप्रणाली को लेकर जून 2020 में विशेष सभा बुलाई गई। लगभग पाँच दिन की मैराथन चर्चा हुई। उसके बाद राज्य सरकार ने ही प्रत्यक्ष उपस्थिति के साथ सभा के आयोजनों पर रोक लगा दी थी। संक्रमण कम होने के बाद अक्टूबर में प्रत्यक्ष तौर पर आम सभा लेने की अनुमति दे दी। उसी बीच विधान परिषद चुनाव की आचार संहिता महीने भर के लिए लग गई। पंद्रह दिसंबर को आचार संहिता हटी। उसके बाद दिसंबर के अंतिम दिन आम सभा के आयोजन का निर्णय लिया गया। इसी बीच ओमिक्रॉन संकट ने दस्तक दे दी। आयुक्त की तरफ से निकाले गए आदेश में स्पष्ट उल्लेखित है कि बैठक स्थानीय निकाय चुनाव को लेकर बैठक आम सभा या सहकारी संस्था की बैठक में अधिकतम 100 लोग ही शामिल हो सकेंगे। वहीं अन्य बैठकों में जहां बैठने की व्यवस्था है, वहां अधिकतम 50 फीसदी क्षमता में ही उपस्थिति की अनुमति दी गई है, जबकि खुली जगह के लिए 25 फीसदी क्षमता से अनुमति मिलेगी। हालांकि मनपा प्रशासन के पास ऑनलाइन सभा का विकल्प है, फिर भी लंबे अरसे बाद प्रत्यक्ष तौर पर होने वाली आम सभा से कहीं पार्षद वंचित न रह जाएं। वैसे भी आगामी मनपा चुनाव को देखते हुए दिसंबर और जनवरी में होने वाली आम सभा काफी अहम है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.